हेलो व्यूवर्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ रोशन। आज हम बनाएंगे आगरे का पेठा हलवाई की तरह परफेक्ट। किस तरह से हलवाई बनाते हैं और कितना अच्छा देख सकते हैं बना है। हमने अपने घर पे बनाया है। इसे आप मुरब्बा भी बोल सकते हैं। हमारे यहाँ इसे मुरब्बा बोलते हैं बिहार और झारखंड में, और बहुत जगह इसे पेठा के नाम से जाना जाता है। देख सकते हैं बहुत ही अच्छा हमारा बना है। तो हमने सफ़ेद कद्दू लिया है, इसे पेठा भी बोलते हैं, देख सकते हैं। तो इस तरह से हमने 2 kg लिया है और इसको हम काट लेते हैं। देख सकते हैं हमने इसको काट लिया है इस तरह से। ये बीज वाला हिस्सा को हम निकाल दे रहे हैं। जितना बीज रहता है उसको हम इस तरह से चाकू से काट कर निकाल ले रहे हैं। इस तरह से आराम से निकल जाता है। और ये थोड़ा बहुत है तो उसको भी हम निकाल लेंगे। और ये नीचे से इसको छीलना है। आप इसको छोटा छोटा टुकड़ा में काट कर भी छील सकते हैं, या इस तरह से तरबूज जिस तरह से छीला जाता है उस तरह से भी आप छील सकते हैं। तो हमने ये साइड से इस तरह से दोनों तरफ से करके छील लिया है। ये देख सकते हैं इस तरह से हमने इसको निकाल लिया है। ये बीज को भी हम निकाल ले रहे हैं इस तरह से। मार्केट में सफ़ेद कद्दू आसानी से मिल जाता है और इसे आप ख़रीद कर बना सकते हैं। तो इस तरह से हम बीज को निकाल दे रहे हैं, देख सकते हैं। बस इतना ध्यान देना है कि बीज को निकाल देना है, बस उससे ज़्यादा और कुछ नहीं करना है। देख सकते हैं इस तरह से हमने निकाल लिया है, बस इतना काफ़ी है। और सभी को इसी तरह से हम निकाल ले रहे हैं। कांटे वाला चम्मच से हम इसको इस तरह से छेद करेंगे, देख सकते हैं इस तरह से। जिस तरह से आंवले का मुरब्बा बनाते हैं ना, पूरा बारीक बारीक इसको अंदर तक इसको प्रिक करना है इस तरह से। बहुत आसानी से हो जाता है। तो ये बड़ा बड़ा जो टुकड़ा है इसको करने में काफ़ी अच्छा रहता है, आसानी होती है। और अगर छोटा छोटा टुकड़ा करने के बाद करेंगे तो थोड़ा टाइम लगता है, उसमें पकड़ने में इतना आसानी नहीं लगता है। तो इस तरह से हमने अच्छी तरह से चारों तरफ से कर लिया है। और ये इस तरह से बड़ा वाला बहुत ही आसानी से हो जाता है, पकड़ने में भी आसानी होता है। तो इस तरह से सभी को हम चारों तरफ से इसको प्रिक कर ले रहे हैं। इससे क्या होता है कि चाशनी इसके अंदर बहुत ही अच्छा जाता है और खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। मुरब्बा इसी से अच्छा लगता है। तो हमने सभी को इस तरह से प्रिक कर लिया और ये और काट कर हमने जो रखा था उसको इस तरह से छील लेंगे। ये देखिए कितना आसानी से ये छिल जा रहा है। परफेक्ट मार्केट की तरह किस तरह से बनेगा, मेरे तरीके से बनाएंगे तो बिल्कुल ही परफेक्ट बनेगा और ख़राब नहीं होगा।
तो अब हम पानी ले ले रहे हैं। इसमें हमने 2 लीटर के आसपास पानी लिया है। इतना पानी लेना है कि ये डिप हो सके मुरब्बा बनाने के लिए टुकड़ा सफ़ेद कद्दू। तो इसमें हमने 2 चम्मच चूना डाला हुआ है। खाने वाला चूना पान की दुकान पे ये आसानी से मिल जाएगा। तो ये हमने 5 रुपए में चूना लिया था और सब हमने इसमें डाल दिया है। देख सकते हैं, इसको अच्छी तरह से घोल लें। पानी कम ज़्यादा हो सकता है क्योंकि इस तरह से डालना है अच्छी तरह से ये डिप हो जाए। हमने सभी को छील कर और अच्छी तरह से इसको प्रिक किया है। देख सकते हैं बारीक दिख रहा होगा और ये सॉफ्ट हो जाता है। प्रिक करेंगे तो उसके बाद बिल्कुल ही सॉफ्ट हो जाएगा और चूने के पानी में अगर हम डालेंगे तो ये हार्ड हो जाता है। तो सभी को हम डाल देते हैं इसी में और 10 से 12 घंटे के लिए हम इसमें छोड़ देंगे पानी में। तो टुकड़ा हमने छोटा छोटा नहीं किया है, जैसे हमने काटा और प्रिक किया बस वैसे ही हम इसमें डाल रहे हैं। जब बनाना होगा तब हम इसमें छोटा टुकड़ा करेंगे। तो इस तरह से हल्का हो गया है, इस वजह से ये पानी से ऊपर आ रहा है, देख सकते हैं। और ये पतीला हमारा थोड़ा छोटा है तो इससे कोई दिक्कत नहीं है। ये पूरा आ गया इसमें और हम ढक देते हैं। और 12 घंटे हो गए हैं। 12 घंटे के बाद हम आपको दिखाते हैं। ये देख सकते हैं कितना हार्ड हो गया है, ये कितना सॉफ्ट था और अब कितना हार्ड हो गया है। अब हम इसको अलग कर लेते हैं। सभी को ऐसे निचोड़ेंगे तो निकलेगा इससे पानी और दबाने से हार्ड लग रहा है। अब हम इसको अच्छी तरह से धोएंगे। आप नल के पास जा कर के बहुत अच्छा से धो लें या फिर पानी 3-4 पानी लगेगा आपको धोने के लिए। इसको फेंक देते हैं हम। और ये हमने अच्छी तरह से धो लिया है, साफ़ पानी आ रहा, देख सकते हैं बिल्कुल ही साफ़ है। इसको अच्छी तरह से हमने धो लिया था। तो एक बार फिर से हम इस तरह से निकाल देते हैं पानी से, बिल्कुल ही साफ़ पानी है, देख पा रहे होंगे। तो हमने पानी बॉयल होने के लिए उधर चढ़ा दिया है और ये टुकड़ा हम इधर कर रहे हैं। मेरा थोड़ा टुकड़ा छोटा है, मार्केट की तरह अगर आप बड़ा चाहें तो बड़ा काट सकते हैं इससे। तो आप बड़ा ही थोड़ा काटें, हमने थोड़ा छोटा ही काटा हुआ है। तो सभी को हम टुकड़े में कर देते हैं। और उधर पानी भी हमारा बॉयल हो रहा है।
बहुत इजी है बनाने में, बिल्कुल ही मुश्किल नहीं है। जो नहीं बनाया है उसको लगता है बहुत मुश्किल है, बनाएंगे ना तो बहुत आसान लगेगा। तो हमने सभी को इस तरह से टुकड़ा कर लिया है और इधर पानी भी बॉयल हो गया है, देख सकते हैं अच्छी तरह से गर्म हो गया है। अब हम इसमें सभी को डाल देते हैं, सारे टुकड़े को। पानी भी हमने उतना ही डाला है जितना ये अंदर पक सके। तो इसको हम बॉयल आने देते हैं। 15 से 20 मिनट हम इसको पकाएंगे और ऊपर नीचे करेंगे इसको। तो पानी कम ज़्यादा मेज़रमेंट करने की ज़रूरत नहीं है, बस इतना अंदाज़ा करें कि उसमें अच्छी तरह से ये डीप हो जाए और अच्छा से पक सके। तो इस तरह से चलाते हुए हम पका रहे हैं। हमारा ये पकाते हुए 20 मिनट हो गया है। 20 मिनट में बहुत ही अच्छा पक जाता है, देख सकते हैं पहले से सफ़ेद हो गया है और बहुत ही अच्छा ट्रांसपेरेंट दिख रहा है। तो आप किसी जाली में छान लें इसको कि इससे पानी पूरी तरह से निकल जाए। तो हम सभी को अब छान लेते हैं इस तरह से। ये काफ़ी ज़्यादा है तो जाली में इतना तो नहीं आएगा, तो हमने एक लिया है जाली वाला एक बर्तन लिया है हमने, देख सकते हैं, इसी में हम डाल दे रहे हैं। और ये पानी अच्छी तरह से निकल जाएगा। इसके नीचे हमने एक बाल्टी रखा हुआ था। और चीनी हमने इसमें 900 ग्राम लिया है। चीनी मेरा थोड़ा ज़्यादा हो गया है और कटोरी से एक कटोरी, बड़ा सा कटोरी है, और इसे हाफ कटोरी से थोड़ा सा कम हमने पानी डाला हुआ है। हाफ कटोरी लिया था, थोड़ा हमने पानी बचा लिया है। इतना पानी डालना है कि ये घुलने तक पकाना है, ज़्यादा पानी ना डालें वरना बहुत टाइम लग जाएगा आपको ये पेठा बनाने में। तो ये बॉयल आ गया है और देख सकते हैं गंदा दिख रहा है झाग की तरह। तो इसमें हम झाग को और ये गंदगी को काटने के लिए थोड़ा सा बॉयल होने के बाद इसमें हम दूध डालते हैं, 1 चम्मच, देख सकते हैं। और ये डालने के बाद अलग दिख रहा है, ये साफ़ हो रहा है। थोड़ा और पकने देते हैं 1 मिनट, उसके बाद हम झाग को निकालेंगे। इसको ऊपर से छान लेंगे, इसकी गंदगी ऊपर आ जाती है इस तरह से। और फ्लेम को हमने लो टू मीडियम रखा हुआ है, कम फ्लेम है हमारा अभी, क्योंकि हमने इसमें ज़्यादा पानी नहीं डाला है तो ये चीनी जल जाएगा। तो चलाते हुए हम लो फ्लेम कर दिए हैं और सभी को हम निकाल लेते हैं। ज़्यादा पकाना नहीं है, चीनी को घुलने तक पकाना है। देख सकते हैं ये हमारा चीनी घुल गया है। अब हम सभी को डाल देते हैं जो हमने छान लिया था टुकड़े को। इस तरह से ये पानी हमारा बिल्कुल ही निकल गया है।
अगर आप चाहें तो हाथ से भी थोड़ा निचोड़ कर डाल सकते हैं, जिससे कि सारा पानी निकल जाए। और सभी को हम डाल देते हैं। और डालने के बाद इसमें जो है पानी सा हल्का सा दिखता है, तो टाइम लगता है इसको उबलने में, पकने में थोड़ा टाइम लगेगा, चलाना पड़ेगा। पानी को सूखने तक, जो चाशनी जो है ना वो सूखने तक हमको पकाना है। तो चलाते हुए आप मीडियम फ्लेम पर इसको इस तरह से पकाएं। ये बहुत ही रसीला देखने में ही लग रहा है और बनाने में कितना इजी है देख सकते हैं, ज़्यादा मेहनत नहीं लगा और काफ़ी ये सूख गया है। अभी थोड़ा और सूखने देते हैं चाशनी को। अभी थोड़ा चाशनी दिख रहा है। चीनी हमने थोड़ा ज़्यादा ही डाल दिया है, मीठा मेरा थोड़ा ज़्यादा हो गया है। नॉर्मल मीठा आप चाहते हैं, जैसे मेरा मार्केट की तरह हो गया है। अगर आप नॉर्मल चाहते हैं तो 2 kg अगर आपका पेठा है तो उसमें 700 ग्राम या 725 ग्राम आप डालें, बिल्कुल 725 ग्राम आप डाल सकते हैं, तो बिल्कुल परफेक्ट मीठा सही रहता है। मेरा थोड़ा ज़्यादा मीठा देखने में ही लग रहा है, खाने में थोड़ा लग रहा था मीठा, इसलिए हम आपको यही एडवाइस देंगे 700 से 800 ग्राम के करीब आप डालें। तो ये मेरा परफेक्ट हो गया है, सभी सूख गए हैं और गैस को हमने बंद कर दिया है। और ये बहुत जल्दी जमने लगता है क्योंकि ये बिल्कुल हार्ड सा हो गया है, देख सकते हैं, और अंदर से जूसी लगता है खाने में। सारा चाशनी ख़त्म होने तक आपको ये पकाना है, चलाना है। और प्लेट में हम जल्दी जल्दी से इसको हम अलग कर रहे हैं। ये हवे में आप सुखा सकते हैं इसको, धूप में हम 2 घंटे के लिए इसको छोड़ देंगे, धूप में जल्दी हो जाएगा। हवा में आप रख सकते हैं इसको, पूरा दिन के लिए रख सकते हैं। अभी काफ़ी अच्छा धूप है तो इसलिए हम 2 घंटे के लिए धूप में इसको रख देंगे फैला करके। और ये इसको 2 घंटे के बाद हम इसको थोड़ा छाया में रखेंगे 1-2 घंटा, तो ये बहुत ही अच्छा हो जाएगा। 2 घंटे के बाद हम दिखा रहे हैं, देख सकते हैं बहुत ही अच्छा हमारा ये मुरब्बा बन गया है सफ़ेद कद्दू का। इसे थोड़ा आप छाया में रख सकते हैं 2-3 घंटे के लिए। इसमें जो थोड़ा सा नमी टाइप का है वो बिल्कुल ही ख़त्म हो जाता है और खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। ये अभी भी बहुत ही टेस्टी लगता है इस तरह से खाने में। अब इसको सुखाने की वैसे कोई ज़रूरत नहीं है। तो ये देख सकते हैं, मैं पास से दिखा रही हूँ, बहुत ही अच्छा हमारा ये मुरब्बा बन गया है। इसे पेठा बोलें या मुरब्बा बोलें। और कमेंट करके बताएं हमारी रेसिपी आपको कैसी लगती है। हमारे चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दीजिए। अब हमें दीजिए इजाज़त। अस्सलाम वालेकुम।